So welcome back to my channel guys, मैं हूं आपका दोस्त bhasker verma, लेके आया हूं सीएसएस सीरीज़ की एक और वीडियो। दोस्तों पिछली वीडियोस के अंदर हमने इसका थ्योरेटिकल पार्ट जो है कवर कर लिया था, देन इसके सिंटेक्स के बारे में हमने डिस्कस किया था और हमने एक सक्सेसफुली CSS file को HTML file के साथ लिंकअप किया था और आपको बताया था किस तरीके से आप लिंक टैग का यूज़ करके आप उसे लिंक कर सकते हो आपके एक एक्सटर्नल CSS file को। आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं कि कौन सी तीन वे हैं जिसके थ्रू हम स्टाइलिंग कर सकते हैं HTML document को, अ, document में। तो उसके अंदर तीन वे हैं। दो वे हैं विद इन द document, यानी जो HTML का आपका मेन कोडिंग हो रही है उसके अंदर ही आप स्टाइलिंग कर सकते हो, जिसमें फर्स्ट है इनलाइन, यानी यूजिंग द style attribute, उस HTML element के अंदर आप स्टाइल एट्रीब्यूट का यूज़ करके विद इन लाइन आप स्टाइलिंग कर सकते हो। देन सेकंड आता है एक्स, अ, इंटरनल। इंटरनल होता है आपका जो हेड पार्ट होता है HTML document का, वहाँ पे आप स्टाइल टैग का यूज़ करके यानी स्टाइल एलिमेंट का यूज़ करके आप वहाँ पे स्टाइलिंग कर सकते हो। थर्ड होता है आपका एक्सटर्नल पार्ट, यानी जो CSS file हमने पहले क्रिएट की थी और उसके अंदर स्टाइलिंग की थी, वो आपका एक्सटर्नल वे है HTML document के ऊपर स्टाइलिंग करने का। तो तीनों को एक एक बार, अ, आपको मैं एग्जांपल के थ्रू समझा देता हूँ। तो मैं कोड एडिटर ओपन कर लेता हूँ अपना, दोनों फाइल मेरे पास ओपन है अपनी, ठीक है। फर्स्ट सबसे पहले हम जो विद इन document स्टाइलिंग होती है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो मान लो यहाँ पे आपके पास एक एच टू एलिमेंट है, ठीक है, ये मेरे पास एलिमेंट है एक H two, my web page, done. तो अब मान लो आपको इनलाइन स्टाइलिंग करनी है, तो इनलाइन स्टाइलिंग के लिए इसमें क्या दिया हुआ है आपके पास कि आपको स्टाइल एट्रीब्यूट का यूज़ करना है, ठीक है। तो ये स्टाइल एट्रीब्यूट आपका, तो इसके अंदर आप किस तरीके से करेंगे एट्रीब्यूट, पहली बात तो आपको पता है कि टैग के अंदर एट्रीब्यूट यूज़ होता है, ठीक है। ये टैग थी एच टू, जो ओपनिंग टैग थी, इसके अंदर हमने एट्रीब्यूट लगाया है स्टाइल। तो जो भी आप प्रॉपर्टीज़ को देना चाहो आप दे सकते हो। मान लो मुझे कलर चेंज करना है तो मैंने कलर रेड कर दिया, डन। उसके बाद ये हो गया आपका इनलाइन पार्ट, एक बार दिखा देता हूँ, आ गया। ये एच टू जो टैग थी, ठीक है, इसके अंदर जो इसका कंटेंट था, यानी इस एलिमेंट का कंटेंट था, वो सारा का सारा रेड हो गया क्योंकि आपने प्रॉपर्टी कलर दी है और वैल्यू रेड डाली है उसके अंदर। ये आपका हो गया पार्ट फर्स्ट, यानी इनलाइन वाला पार्ट। देन सेकंड पार्ट आता आपका इंटरनल वाला पार्ट, ठीक है। इनलाइन में क्या था, स्टाइल एट्रीब्यूट यूज करना था, बट इंटरनल में क्या है, स्टाइल एलिमेंट या स्टाइल टैग यूज करना है, कहाँ पे, हेड पार्ट के अंदर, जो हेड सेक्शन है आपके document का। तो आ जाओ फटाफट से, यहाँ से इसे हटा देते हैं ताकि ये document दोबारा से अपना प्लेन हो जाए। हो गया, देखिए नॉर्मल आ गया, डिफ़ॉल्ट ब्लैक कलर आ गया इसका। यहाँ पे ये जो हेड सेक्शन आपका, इसके अंदर हमें स्टाइल जो है एलिमेंट या स्टाइल टैग यूज़ करना है, तो स्टाइल एलिमेंट, ठीक है, आपने ये कर दिया स्टाइल। और अब इसके अंदर क्या है, वही वाला सिंटेक्स होगा जो हमने पिछली वीडियो में बनाया था, यानी सबसे पहले सिलेक्टर होगा। इसमें सिलेक्टर क्या है, एच टू, यानी हमें एच टू के ऊपर अप्लाई करना है। देन करली ब्रेसेस आएंगी, देन इसके अंदर इसकी प्रॉपर्टी आएगी, देन इसकी वैल्यू आएगी। डन, ये हमने कर दिया। अब देखते हैं कि ये जो इंटरनल वे हमने जो हेड सेक्शन के अंदर स्टाइलिंग की है, इसका क्या इफेक्ट पड़ता है। सेव किया, रिफ्रेश किया, देखिए सेम रिजल्ट्स हैं, है ना, सेम रिजल्ट्स हैं। डिफरेंस सिर्फ इतना है कि आपने स्टाइल जो है हेड सेक्शन में लगाया है और एच टू के ऊपर लगा दिया पूरे के पूरे पे। तो अब यानी इसके अंदर जितने भी एच टू होंगे ना, hello H two, there H two, Bhaskar, ठीक है, यानी जितने भी एच टू होंगे ना सबके ऊपर अप्लाई होगा वो, ठीक है। ये देखो जितने भी थे ना, hello there Bhaskar, hello there my name is Bhaskar, ये सबके ऊपर अप्लाई हो गया, क्योंकि आपने हेड सेक्शन के अंदर बोला है कि स्टाइलिंग करनी है एच टू की, यानी जहाँ पे भी एच टू है ना सबके ऊपर ये वाली प्रॉपर्टीज़ लग जाएंगी आपकी, ठीक है। तो अब डिफरेंस आपको समझ में आ गया होगा कि इनको इनलाइन लगाने का डिफरेंस क्या है। इनलाइन में अगर मैं सिर्फ यहाँ पे स्टाइल करता ना, इसका यहाँ पे स्टाइल एट्रीब्यूट यूज़ करके करता, तो सिर्फ जहाँ पे मैंने इनलाइन अप्लाई किया सिर्फ वहीं पे अप्लाई होता वो, इन पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। बट क्योंकि हमने हेड पार्ट में पूरे एच टू को इंक्लूड किया है, तो जितने भी एच टू के अंदर आपके एलिमेंट्स हैं, एच टू एलिमेंट्स, सभी के सभी पे जो है प्रॉपर्टी अप्लाई हो जाएगी, ठीक है। सेकेंड वे है ये जो हमने, ये देखिए internal by using style element in head section. अब आ जाओ थर्ड पार्ट के ऊपर। थर्ड पार्ट हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं थ्रू CSS file. तो यहाँ से आप स्टाइल हटा दो, यहाँ से आप स्टाइल हटा दो, इसको उठाओ ऐसे का ऐसे, यहाँ पे पेस्ट कर दो, सेव कर दो और इस सीएसएस को लिंक कर दो। एक बार बिना लिंक के दिखाता हूँ मैं आपको फ्रेश करके। रिफ्रेश किया, बाय डिफ़ॉल्ट कलर आ गया ब्लैक।
इसको पूरा नाम दे देता हूँ, और सेव किया। अब क्या होगा, सी एस एस लिंक हो गई HTML के साथ, सी एस एस की स्टाइलिंग HTML पे अप्लाई हो जाएगी और आ गया। तो ये तीन वे थी दोस्तों अप्लाई करने की, एक तो इनलाइन, एक इंटरनल और एक एक्सटर्नल, ठीक है। अपने अपने इनके खुद के फ़ायदे हैं, खुद के इनके अल-, अप-, अपने प्रॉपर्टीज़ हैं, इनके नुकसान हैं कि रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको यूज़ करना होता है। जहाँ पे आपको सिर्फ इनलाइन चाहिए वहाँ पे आप इनलाइन यूज़ करो, जहाँ पे document के अंदर पूरा इंटरनली चाहिए आपको इंटरनल यूज़ करो, और एक्सटर्नल तो है ही, ठीक है। तो ये थे दोस्तों तीन वे जिसमें आप सी एस एस जो है अप्लाई कर सकते हो HTML document के ऊपर। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई है और उम्मीद रखता हूँ आप वीडियो देखने के बाद प्रैक्टिकली ज़रूर ट्राई करेंगे। मिलते हैं नए टॉपिक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.